हेलो एवरिबन रादी रादी जी कैसे है सब आई होब सब अच्छे होंगे तो आज मैं आप सब किलिए लेकिए लोकी का हलवा लोकी में परचूर मात्रा में प्रोटेन आइरन विटामीडी पाया जाता इसके सेवन से हमारे एसीडिटी और गैस की सबस्या दूर होती है और कोई भी ले सकते है फुल बैट लेंगे तो अच्छा है फिल लेंगी हम मलाई यह मैंने दूद की जो फ्रेश में लाई होती है वहई ली यह लिए दूद की मलाई आधा कप इसे अच्छे से फेट लिया है चमत से और फिर लेंगी हम शूगर यानि आधा कप शूगर ले ल चाहे तो जैसे भी कट कर सकते हैं यह मैने काजू ले थे आठ इसे भी एक काजू के मैने दो पिसिस कर दी है यह मैने किश्मिश लिया है चमच और लेंगी हम मिल्क पाउडर मिल्क पाउडर लिया है मैंने तीन चमच तीन बड़े चमच लिया है इसे बहुत ही अच्छा टेस्ट आएगा खोए जैसा और लेंगे हम गिया यहानि इसे कई लोग घिया लोकी यहानि अलग लग नामों से इसे बोलते हैं तो पहले हम लोकी को यान गिये को अच्छे से चील लेंगे पिलर से चील करके धोलेंगे अच्छे से दोनों घीये को ये मैंने दोनों घीये को चील करके धोलिया है अब इसे हम पीछ में से कट करेंगे ताकि हम इसे करेंगे कद्दूगस अच्छे से कदूगस भी हो जाएगा जादा बड़ा है पहले इसे हम कर लेंगे छोड़ोटे पीसे में यहीं से अगर आप बीज निकाल करके काटना चाहते हैं तो आप ऐसे कट कर लिए करेंगे देखेंगे पहले तोड़ा सा कट करके एथना सपपेज करके देखेंगे यह मिठा है या नहीं कई वार कोडा भी निकलता है इसलिए फेले करके ही बिनाईएंगा यह देखेंगे इसे जो अधर है अगर आप ऐसे कदूगस करना चाहते हैं तो ऐसे कर लीजे कोई भी कदूगस ले लेंगे ना तो जदा मोटा करेंगे ना जदा पतला करेंगे मेडियम साइज का कद्दुगस यानि ग्रेट कर लेंगे से बहुत ही असानी से हो जाएगा यह देखेंगे ऐसे मेडियम साइज का कर लिया है मैंने कद्दुगस अभी देखेंगे इसके जो हमने बीज नहीं निकाले है यह साइडो साइडो से जो ग्रीन ग्रीन पार्ट है इ डाल देंगे चमच से और इस घीड को अच्छे से गरम कर लेंगे घी को गरम करने के बाद हम ड्राय फूट को थोड़ा सा रोस्ट करेंगे रोस्ट करने से बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है आप चाहे तो ऐसे भी डाल सकते हैं मैं निकाजू और बदाम को ऐसे डाल दिया है और हलका से ऐसे रोस्ट कर लेंगे ज्यादा नहीं करना है हलकालका फ्लेवर के लिए ही करेंगी बस इसको चलाते रहिए अभी होगे हलकालकी अभी से हम निकाल लेंगे निकाल करके साइट पे रख देंगे और फिर इसी कडाय में हम डालेंगे लोकी जो हमने कद्दू करस्का के रखी थी वो डाल देंगे और घी में थोड़ देर के लिए लोकी को बूनेंगे अजसे से चलाती होए बूनेंगे पांच मिनट के लिए से बूनेंगे लोकी को पकाते पकाते ये इसके क्मांटर्टी कम हो जाएगी और थोड़ा सा अच्छा टेस्ट आएगा से बूने से ये देखेंगे पहले से थोड़ी सी लोकी कम लगने लगी है थोड़ा सा कलर भी इसका चेंज हो गया है यानि अब ये पक गी अब इसमें हम डालेंगे दूद दूद डाल देंगे फिर अच्छे से मिक्स कर देंगे इसे अच्छे से मिक्स करने के बाद हम गैस को कर देंगे स्लो और गीये को अच्छे से यानि हलवी को अच्छे से हमने पकाना है थोड़ा देर वोईल आने देंगे थोड़ा से वोईल आने के बाद अच्छे से पहले हिला देंगे, हिलाने के बाद इसे हम डख करके 5 मिनिट के लिए पकाएंगे, 5-10 मिनिट के लिए इसे डख कर पका देंगे, ताकि जो गिया है अच्छे से गल जाए, और बीच-बीच में चलाते रहना है, देखेंगे, थोड़ी देर के बाद देखेंगे, दूद अच्छे से सूग गया है जो लोकी का हलवा है वो अच्छे से सोफ्ट हो चुका है अच्छे से मिक्स कर देंगे थोड़ थोड़ देर के बाद चिलाते रहेंगे क्योंकि ये चिप करने लगता है अच्छे से मिक्स करेंगे इसे निएकें दूम अच्छे से शूख गया है और लोखी का हलवा अच्छे से पक चुका है अब इसमें हम डालेंगे फैल अच्छे से मिक्स करेंगे इसमें यलाईची का पाउडर डालेंगे हम आधा छोटा चमच इससे बहुत ही अच्छा टेस्ट आएगा और मैग भी बहुत ही अच्छी आएगी फिर इसमें हम डाल देंगे milk powder milk powder डाल कर अच्छे से mix करना है कोई लम से नहीं डाने चीए गर्म-गर्म है यह हलवा तो अच्छे से mix हो जाएगा milk powder से बहुत ही अच्छा मावे जैसा टेस्ट आएगा इसलिए हमने डाला है यह optionally है अच्छे से mix कर देंगे फिर इसमें हम डालेंगे मलाई जिसे कि मैंने अच्छे से fat लिया है fat कर अच्छे से mix हो जाएगी आप भी fat करके यह डाले देखेंगे ताजी मलाई मैंने लिए थी इससे अच्छे से mix कर देंगे चलाते रहेंगे और थोड़ देर के लिए से और पकाएंगे ताकि जो मलाई डाली है वो अच्छे से पक जाए फिर पकने के बाद इसमें हम डालेंगे sugar यानि चीनी powder sugar लिया हमने आप कोई भी ले सकते हैं फिर इसे अच्छे से mix करेंगे चीनी पानी चोड़ती है तो इसलिए थोड़ देर के लिए इसे और पकाएंगे हम यानि जो पानी चोड़ेगी वो उसे भी अच्छे से सुखाना है पानी को बीच-बीच में चलाते रहना है छोड़ना नहीं है एक मिट के लिए भी नहीं तो ये चल जाएगा इसका फिर अच्छा नहीं आएगा फिर इसमें हम डालेंगे ग्रीन फूड कलर वन पिंच डाल देंगे एकदम बजार जैसा दिखने के लिए हम डालेंगे फूड कलर ये ऑप्शेनल ही है देखेंगे कलर बिलकुल नैच्रल लग रहा है इसका हम ज्यादा फूड कलर नहीं डालेंगे हलका सा ही ढाला है हमने फिर इसमें हम ढालें की जो रोस्ट आपने ड्राइपrito करके रखे दे बहुँ डाल देंगे मैं अच्छ में किश्मिश डाल रही हूँ मैं किश्मिश फ्राइ करना ही बूल गी थी आप चाहिए तो फ्राइ कर कर डाल सकते है उसका टेस्ट बहुत ही अच्छा आएगा फ्राई करकर यह किश्मिश पूल जाती है तो इसलिए आप फ्राई करकर ही डाले मैं बोल जोगी थी इसलिए मैंने ऐसे ही डाल दी अच्छे से मिक्स कर देंगे जो हमारा बचा हुआ घी था पहले हमने लिया था एक तिहाई कप उसी घी में से हमने ये घी लिया है और एक्स्टा घी नहीं लिया है थोड़ा सा जो बचा था वो हमने डाल दिया है इसे अच्छे से मिक्स कर देंगे थोड़ी देर के लिए इसे और पकाएंगे घी डाल करके बहुत ही टेस्टी हलवा बनकर त्यार होएगा एक बार खाएंगे तो बार बार खाती रहेंगे उगले चाड़ती रह जाएंगे बहुत ही टेस्टी हलवा बनता है गाइज देंगे अच्छे से मिक्स कर देंगे थोड़ा सा और इसे गाड़ा करने के लिए रख देंगे वोईल आचो के आपके आइस को कर देंगे बंद और हल्वे को करेंगे सर्व आप भी ये रेस्पी ट्राइगर कर देखिए आपको ये रेस्पी कैसे लगी हमें कमेंट करके जुरूर बताइए और वीडियो अच्छे लगी तो वीडियो को लाइक कीजिए और अपनी फ्रेंड और फैमिली के साथ शेयर कीजिए थैंक्स ओर वाजिंग रदे रदे जी